Hello students, welcome back GAJVAKRA ACADEMY, myself Randeep Singh and हम डिस्कस कर रहे हैं एग्जाम्पल नंबर सेवन। तो नेक्स्ट देखेंगे हम एग्जाम्पल सेवन में क्या कह रहा है। Given rectangular areas to be fenced, fence मतलब जानते हो ना, बाड़ लगानी है, ठीक है। तो ये आपके पास एक रेक्टेंगल है और इस पर मुझे लगानी है बाड़। Okay, is to be off in a field whose length lies along the river. यहाँ पर एक रिवर बह रही है, उसके पास में है ये, ठीक है। If no fencing is needed along the river, river के पास वाले हिस्से पर मुझे फेंसिंग नहीं चाहिए, केवल यहीं तक चाहिए ना, ठीक है। Show that the least amount of fencing require हो, ताकि लेंथ ऑफ फील्ड जो हो वो क्या हो जाए, ट्वाइस ऑफ ब्रेथ हो जाए। सबसे पहले लेट करेंगे x be the length of field and A be the area of field मान लेते हैं। अब आप मुझे बताओ ब्रेथ ऑफ फील्ड कितना आएगा, बताओ बताओ बताओ, ब्रेथ ऑफ फील्ड कितना आ जाएगा आपके पास, ब्रेथ ऑफ फील्ड आ जाएगा, क्या बोल रहा था, length of the field is twice its breadth, breadth के क्या है, डबल है, ठीक है। अब ध्यान देना ब्रेथ ऑफ फील्ड कैसे निकालेंगे, दो तरीके हैं अपने पास, है ना, ध्यान देना। देखो x तो हो गया लेंथ ऑफ फील्ड, ए हो गया एरिया। ये वाली चीज आपको प्रूव करनी है कि when the length of field जो है वो क्या है, ट्वाइस ऑफ इट्स ब्रेथ है। अब आप मुझे बताओ एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, पहले तो वो बताओ। लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ ना, ये x दे रखी है और इसी को ब्रेथ ही रहने दो, तो ये a अपॉन एक्स सेंटीमीटर हो जाएगी आपके पास, ब्रेथ हो जाएगी, नहीं हो जाएगी, बिल्कुल हो जाएगी, ठीक है। लेंथ आ गई x, ब्रेथ आ गई ये, है ना, और एरिया को मैंने a से डिनोट कर लिया है। अब कैसे शुरू करेंगे, आ जाओ। अब मुझे सबसे पहले निकालना क्या है, show that the least amount of fencing, fencing निकालनी will be require when the length of the field twice its breadth. अब आप मुझे बताओ इस फील्ड को देखते हुए, इस फील्ड को देखते हुए इसकी जो ब्रेथ है ये a अपॉन एक्स, ये वाली ब्रेथ भी एक अपॉन एक्स, ये कितनी x। अब मैं बोल रहा हूँ लेंथ ऑफ फेंसिंग कितना होगा, length of fencing, length of fencing हो जाएगा आपके पास x, इधर वाली लेंथ ये वाली, और a by two, a by two, मतलब कि two of a by x. बताओ समझ में आया क्या? ठीक है, लेंथ ऑफ फेंसिंग को मैं एल से डिनोट कर लेता हूं। अब ये मेरे पास लेंथ ऑफ है, इसको मुझे क्या करना है, लीस्ट करना है ना, मिनिमाइज करना है। कैसे करेंगे, सबसे पहले डिफरेंशिएट करेंगे विथ रेस्पेक्ट टू with respect to x, है ना। तो dl upon dx, देखो x का डिफरेंशिएशन वन हो जाएगा प्लस टू और a, ये दोनों कांस्टेंट है अपने लिए। वन बाय एक्स का क्या होता है, minus one by x square, तो ये हो गया one minus two a upon x square, हुआ नहीं हुआ, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब मुझे मेरे निकालना है पॉइंट, कैसे निकालूंगा x के point? Now dl upon dx को मैं जीरो पुट करता हूँ, so one minus two a upon x square equals to zero. तो देखना ये two a upon x square equals to one, two a equals to x square, square हटाया रूट लगाया, यानी x का वैल्यू आ गया टू ए, है ना, ये आ गया मेरे पास x का वैल्यू, ठीक है। अब ये जो x का वैल्यू है, इस x की वैल्यू से मुझे इसको मिनिमाइज कैसे प्रूफ करना है, आ जाओ डबल डिफरेंशिएशन की तरफ। ये मेरे पास dl upon dx की वैल्यू क्या है, one minus two a upon x square, one minus two a upon x square, ये है आपके पास dl upon dx, है ना, ठीक है साहब। अब डबल डेरिवेटिव निकालते हैं, x की वैल्यू कितनी आई है, टू ए रूट में, d square L upon d x square, one का कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, माइनस टू ए कांस्टेंट। अब ये एक्स स्क्वायर ऊपर जाएगा तो एक्स की पावर माइनस टू, कैसे करेंगे इसका डेरिवेटिव, माइनस टू आ गया और एक्स के अंदर माइनस टू और माइनस थ्री, तो ये हो गया माइनस टू और ये हो गया अपॉन में एक्स क्यूब पॉजिटिव, यही है। इसको क्या मैं एल डबल डैश एक्स ऐसे भी लिख सकता हूँ ना, कितनी आ गई, टू टू ज़ा four a upon x cube, है ना। अब इस डबल डैश में अगर मैंने x की जगह रूट टू ए पुट कर दिया तो रूट टू ए का हो गया क्यूब। अब ये कुल मिला के जो वैल्यू है वो क्या है, ग्रेटर देन जीरो है। मुझे तो केवल प्लस माइनस के साइन से मतलब, ये वैल्यू क्या है, ग्रेटर देन जीरो। अगर ये वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है तो मैं कह सकता हूं जो आपका लेंथ है एल है, है ना, length of fencing is minimum, जिसको मैं लीस्ट भी बोल सकता हूं, minimum at x equals to two a root में। बताओ समझ में आया क्या? बिल्कुल समझ में आ गया है ना। x equals to क्या हो गया, टू ए हो गया रूट में, ठीक है, यहाँ तक एकदम क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है। मेरी बात सुनना, अगर x equals to ये वैल्यू रूट में आ चुकी है तो अब ये वैल्यू मिनिमम प्रूफ करनी थी, इस वैल्यू पर तो मिनिमम आ गई है। अब आप मुझे इसकी लेंथ और ब्रेथ की बात करो। अब देखो, so लेंथ ऑफ फील्ड जो है वो रूट टू ए हो गया, और जो ब्रेथ ऑफ फील्ड होगा वो कितना था अपने पास, वो था अपने पास ए अपॉन एक्स, यही था एरिया अपॉन एक्स। और एरिया क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ वाली कंडीशन में होता है, है ना। एरिया कितना होता है मेरे पास, लेंथ इनटू ब्रेथ की कंडीशन पे होता है। देखो पीछे देखो, वापस आओ यहाँ पर, ये इधर आ जाओ, है ना। ब्रेथ क्या है हमारे पास, एरिया अपॉन एक्स है ना। तो मैं क्या करता हूँ, इस एरिया की जगह तो एरिया ही रहने देता हूँ, और इस एक्स की जगह जो है ये लेंथ ऑफ फील्ड ये रहा, root two multiply root A ऐसे होगा। इससे रूट हटेगा तो इस पे रूट लगेगा ना, तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी आपके पास, ये वैल्यू हो जाएगी रूट में ए बाय टू हो जाएगी। क्या हो जाएगी, रूट में ए बाय टू हो जाएगी। अब दो वैल्यू आ चुकी है मेरे पास, देखना लेंथ को देखो ब्रेथ को देखो। मैं फिर से लिखता हूँ नेक्स्ट स्लाइड पर, लेंथ देखो रूट टू ए है, है ना, और ब्रेथ को देखो क्या है, रूट ए अपॉन टू। ठीक है सर, क्लियर है यहाँ तक। अब ये क्या बोल रहा है, when the length of the field is twice is breadth, length of the field जो है वो इसकी क्या है, ट्वाइस है। कैसे पता लगेगा, ये रख के देखो, length of the field is twice is breadth, उसकी ब्रेथ के डबल है। क्या ये प्रूफ हो रही है कंडीशन, करके देख लो। लेंथ की जगह टू ए रखा आपने, ब्रेथ की जगह रूट ए अपॉन टू रखा, यहां से रूट हटेगा, इस पे रूट लगेगा, root two A equals to root two A. आ तो रहा है भाई, बिल्कुल आ रहा है, क्लियर है यहाँ पे। तो इस कंडीशन से हमने क्या निकाल लिया, when the length of the field जो है वो क्या है आपके पास, इसकी डबल है, इसकी क्या है, डबल है। तो आप इसको चाहो तो स्क्वायर भी रख सकते हो, अगर यहाँ बोथ साइड स्क्वायर करें तो ये टू ए हो जाएगी, और इस पे स्क्वायर करें तो ये ए बाय टू हो जाएगी, बात एक ही है ना। So hence length of field is twice its breadth. Clear है यहाँ पे, ठीक है। अब मेरी बात सुनना, यहाँ पर लेंथ आपके पास ही आ गई है, ब्रेथ आपके पास आ गई। अगर आपसे एरिया फाइंड करने को बोलता तो एरिया कैसे निकलता, रूट टू ए रूट में और root A upon root two है ना। रूट टू से रूट टू चला गया, रूट ए और रूट ए कितना हो गया, ए हो गया है, रूट ए कितना हो गया, ए हो गया, यानी कि एरिया इक्वल्स टू एरिया, यानी कि ये किसके इक्वल आ गया, ये तो वन हो गया है, किसके इक्वल आ गया है, ये तो आपके पास एरिया कितना निकल के आ गया, वन निकल के आ गया। अगर मैं इस एरिया की वैल्यू वन लिखता हूँ, यहाँ पर एरिया की वैल्यू लिखता हूँ यहाँ पर वन, तो आप ऐसे भी चेक कर सकते हो, यहाँ रूट टू बचेगा और यहाँ पर कितना बचेगा, ओनली वन बचेगा। क्लियर है यहाँ पे, मतलब दोनों की वैल्यू क्या हो जाएगी, इक्वल हो जाएगी इस तरीके से अगर मैं एरिया वन वन मान लेता हूँ, ठीक है। This is complete example number seven.